नमस्कार विद्वान साथियों, एक बार फिर से स्वागत है आपका एक और नए लाइव सेशन में। कैसे हैं आप? एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन, जय श्री राम, राधे राधे। चर्चा करेंगे आज के सेशन में REET मुख्य परीक्षा SST के लिए यूनिट नंबर जो एक है आपका सिंधु घाटी सभ्यता वैदिक संस्कृति, इसकी हम चर्चा कर रहे हैं। और जो पहली और दूसरी यूनिट है SST की, वो चर्चा कर रहे हैं हम एनसीईआरटी के माध्यम से। यानी पूरा जो SST है वो पूरा का पूरा SST हम एनसीईआरटी से ही करते आए हैं। एक दो टॉपिकों को छोड़ दे तो पूरा का पूरा एनसीईआरटी हम SST से कर रहे हैं, तो इस क्रम को भी हम SST से ही पूरा कर रहे हैं। और जैसा कि मैंने आपको बताया था कि इन दोनों यूनिटों को पूरा करने के लिए हमें क्लास सिक्स के चैप्टर नंबर तीन, चार, पाँच, छः और सात पढ़ने होंगे, जिससे आपकी पहली और दूसरी यूनिट कंप्लीट हो जाएगी। तो आइए करते हैं शुरुआत आज के सेशन की। कल हमने इसका एक पार्ट किया था। कैसे हैं आप लाभू राम जी, राम स्वरूप जी, कमलेश जी कैसे हैं, राजेश कुमार कैसे हैं आप, सुलोचना जी स्वागत आपका, शोभा राम वर्मा जी स्वागत आपका, कैसे हैं, छोटी काशी बूंदी से स्वागत आपका, इंदु जी स्वागत आपका, रुखसार रुखसार बानो स्वागत आपका, कैसे हैं, साहिला मोदी स्वागत आपका, कैसे हैं, एंड शंकर चौधरी जी कैसे हैं आप, जितेंद्र जी, ब्रजेश कुमार जी स्वागत आपका, और बाकी सारे बच्चे मुकेश जी, महेंद्र, मीनल, अफशार खान जीसीसी आपका स्वागत, सूरजमल स्वागत आपका, बसंती मीना स्वागत आपका, कैसे हैं आप, और प्रताप राम आपका भी बहुत बहुत स्वागत, ममता स्वामी आपका स्वागत, आप सभी का हार्दिक स्वागत अभिनंदन करते हैं। और आइए एनसीईआरटी को आगे लेके चलते हैं और चर्चा आज के सेशन में करते हैं हम। लास्ट सेशन में हमने चैप्टर नंबर तीन जो है क्लास सिक्स का, इसकी हम चर्चा कर रहे थे और कल जो है वो चैप्टर पूरा नहीं हो पाया था, तो आज हम प्रयत्न करेंगे कि चैप्टर नंबर तीन को पूरा करेंगे, चार को पूरा करेंगे और पांच की शुरुआत करेंगे। और कल ये दोनों यूनिट आपकी पूरी हो जाएगी, यानी कल अपन ये सारे के सारे चैप्टर जो है पूरे कर देंगे। कल आपकी यूनिट नंबर एक और यूनिट नंबर दो पूरी हो जाएगी और इस महीने में आपका पूरा सिलेबस पूरा हो जाएगा। जितेंद्र गुप्ता जी कह रहे हैं सर हम आपसे कैसे जुड़ सकते हैं, आपके वीडियो नोट्स क्लासेस कैसे मिल सकती है। आपको कुछ नहीं करना है, चैनल को सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करना है और नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दिया है उसको ज्वाइन करना है। कि वो आपका कोई पैसा नहीं लगेगा, एक पैसा भी आपको कहीं देना नहीं है। आप पढ़ें और अध्ययन करें, सफलता प्राप्त करें, ठीक है।
वन लाइनर क्वेश्चन देखे थे आपको, अभी और वन लाइनर क्वेश्चन करवा देंगे, कोई दिक्कत नहीं है, वन लाइनर क्वेश्चन भी करवाएंगे, लेकिन उससे पहले थोड़ा डिटेल पढ़ना भी बहुत जरूरी होता है, ठीक है। टीचिंग मेथड भी करवाएंगे, सब चीजें लाइन टू लाइन लगे हुए हैं, बिल्कुल भी नहीं रुक रहे हैं, तो सारी ही चीजें करवाने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए करते हैं शुरुआत। लास्ट सेशन में हमने कहां तक पढ़ा था विद्वान साथियों? लास्ट सेशन में हमने जो है वो प्राचीन भारत की सभ्यता एवं संस्कृति यूनिट को सिंधु घाटी सभ्यता हम पढ़ रहे थे चैप्टर नंबर तीन से, जिसमें हमने ये पढ़ा था। ये टेलीग्राम के लिंक है, अगर आप टेलीग्राम से जुड़ना चाहते हो पीडीएफ के लिए तो इनमें से किसी भी एक टेलीग्राम ग्रुप पर जो है आप क्या कर सकते हो, ज्वाइन कर सकते हो और सारे सेशन की आप पीडीएफ फाइल जो है वो यहाँ से प्राप्त कर सकते हो। लास्ट सेशन में हमने चैप्टर नंबर एक की शुरुआत की थी, कक्षा छह के चैप्टर नंबर सॉरी तीन से शुरुआत की थी। हमें ये सात तीन से लेकर और सात तक चैप्टर पढ़ने हैं, यानी ये पांच चैप्टर, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा और सातवां, ये पांच जो है वो चैप्टर हमें कंप्लीट करने हैं। और इन पांच चैप्टरों को कंप्लीट करने के बाद हमारी दो यूनिट जो है REET मुख्य परीक्षा की वो क्या हो जाएगी, पूर्ण हो जाएगी, ठीक है। लास्ट सेशन में देखिए हमने कितनी चर्चा की थी। आरंभिक नगर में हमने जो है बहुत सारी चीजें पढ़ी थी, हड़प्पा की कहानी पढ़ी और हड़प्पा में किस तरीके की व्यवस्था थी उसको हमने पढ़ा। यहां तक हमने कल पढ़ लिया था, यहां तक हमने पढ़ लिया था कल। अब यहां से शुरू करना है। देखिए हड़प्पा यानी सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में लास्ट सेशन में हम पढ़ रहे थे, उसी को आगे लेके चलते हैं। देखो एनसीईआरटी से पढ़ रहे हैं, हालांकि मैं आपको वन लाइनर क्वेश्चन भी करवा चुका हूं और फिर से भी वन लाइनर क्वेश्चन करवा दूंगा। गाइड को पढ़ना आसान है, एनसीईआरटी को पढ़ना कठिन है, क्योंकि एनसीईआरटी पढ़ने में रुचि नहीं होती है और बार-बार आपके मन में ये ख्याल जरूर आएगा जब भी आप एनसीईआरटी पढ़ोगे, क्योंकि आपको, आप अभी थोड़े से क्या है नए हैं और आपको अपने आप पर विश्वास नहीं है, तो आपको बार-बार ये ख्याल आएगा यार आप एनसीईआरटी पढ़ रहा तो वहां पर्सन आओगा को नहीं आवे, पर्सन आओगा को नहीं आवे। बार बार आपको कहीं ना कहीं से ऐसे लगेगा, आप डीमोटिवेट होंगे कि यार मेरे को एनसीईआरटी में नहीं आया तो क्या करेगा। लेकिन फिर से आपको मैं कह देता हूं, चाहे किसी गाइड से क्वेश्चन आए ना आए, किसी कोचिंग से क्वेश्चन आए ना आए, एनसीईआरटी से हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आएंगे बस। और ये बात मैं नहीं कह रहा हूं, कोई भी जो सफल व्यक्ति है, गवर्नमेंट जॉब में जो सफल है, आपका रिश्तेदार, जानकार, मित्र, सखा, सहेली जो सफल हो चुके हैं उनसे आप पूछ सकते हैं। तो आइए करते हैं शुरुआत। सात हजार साल पहले मेहरगढ़।
अभी वर्तमान पाकिस्तान में है ये। मेहरगढ़ में कपास की खेती होती थी। मोहनजोदड़ो से कपड़े के टुकड़ों के अवशेष, चांदी के एक फूलदान के ढक्कन और कुछ अन्य तांबे की वस्तुएं से चिपके हुए जो है वो कपड़े के टुकड़े मिले हैं। और पक्की मिट्टी तथा फेन से बनी जो है वो आ, तकलिया सूत भी जो है यहाँ से अपने को प्राप्त हुआ है। ये भी हमने कल पढ़ लिया था, ठीक है। हड़प्पा के लोग तांबे, ये भी हमने पढ़ लिया था, तांबे का आयात करते थे, हमने पढ़ा था ना, ओमान से करते थे और rajasthan से करते थे, कांसा धातु बनाते थे ये टिन धातु को मिलाकर, और टीन का ये आयात करते थे ईरान और अफगानिस्तान से, ठीक है। बहुमूल्य पत्थर, क्वेश्चन कैसे बन सकता है? सिंधु घाटी सभ्यता के लोग कांसा बनाने के लिए टीन का आयात कहां से करते थे? टीन का आयात कहां से करते थे? आपको पता होना चाहिए कि टीन का आयात ईरान और अफगानिस्तान से करते थे। क्वेश्चन कैसे पूछा जा सकता है कि जो सिंधु घाटी सभ्यता के जो लोग थे वो बहुमूल्य पत्थर का आयात कहां से करते थे? बहुमूल्य पत्थरों का आयात गुजरात, ईरान और अफगानिस्तान से करते थे। क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि सिंधु घाटी सभ्यता के लोग सोने का आयात कहां से करते थे? तो कर्नाटक से करते थे। एनसीईआरटी की हर लाइन में क्वेश्चन है, ढूंढना चाहोगे तो। लेकिन आपको पता भी है कि जो रास्ता सही होता है ना, वो हमेशा कठिन होता है। सही रास्ता जो होता है वो हमेशा कठिन होता है। सही राह पे चलना सबसे ज्यादा कठिन होता है। तो एनसीईआरटी को पढ़ना भी कठिन है, क्योंकि ये रास्ता सही है और ये रास्ता सही है इसीलिए ये कठिन है। क्यों कठिन है? क्योंकि मजा नहीं आता पढ़ने में, रुचि नहीं बन पाती है। लेकिन इसीलिए मैंने 2021 में यह तय किया था कि किसी भी गाइड से नहीं पढ़ेंगे, किसी भी गाइड से नहीं पढ़ाएंगे। हालांकि 21 से पहले मैंने कभी एनसीईआरटी नहीं पढ़ा था, 21 से पहले मैंने भी कभी आर, ये आरबीएसई नहीं पढ़ा था। लेकिन 21 के बाद मुझे ऐसे फील हुआ कि हमें ये पढ़ना चाहिए। बहुत विश्लेषण किया, पढ़ा, आपको पढ़ाया। 2021 के अंदर मैं जो है वो आपको आरबीएसई करवाई थी सबसे पहली बार, और उस टाइम मैंने बहुत सारे वीडियो यूट्यूब पे ढूंढे, आरबीएसई के वीडियो मिले मुझे, लेकिन उसमें भी इस तरीके से मिले कि उनको पढ़ने में भी कोई मजा नहीं आ रहा था। तो फिर हमने इनके वन लाइनर क्वेश्चन आपके लिए किए।
नगेंद्र जी आप तो बेवफा हो गए, बहुत दिनों के बाद आए हो यार, ये अच्छी बात नहीं है। कहाँ आप रोज आते थे और अब आप महीनों महीनों से आए हो, है ना। चलो कोई बात नहीं है। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बनता है, तो एक बात मैंने आपको मैं ये कह रहा था कि एक बात मैंने देखो 2021-22 दो सालों में मैंने दो पेपर देखे हैं जो मैंने तैयारी करवाई है। हालांकि इस परिवार से जुड़े हुए बच्चे जिन्होंने अदर exam दिए, पटवारी, पुलिस और जितने भी exam हुए, उन सब बच्चों ने फोन करके कहा कि सर हमने आरबीएससी rajasthan जी के आपकी वो वन लाइनर क्वेश्चन पढ़ के गए थे और हमें फायदा हुआ। और REET 2021 में, 2022 में बच्चों को काफी ज्यादा फायदा हुआ है। तो यहां पर भी आपको बेनिफिट 100% होगा, लॉस 1% भी नहीं होगा। नगर में रहने वाले लोगों के लिए भोजन कहां से आता था? तो लोग नगरों के अलावा गांव में रहते थे, वे अनाज उगाते थे और जानवर पालते थे। किसान और चरवाहा ही शहरों में रहने वाले शासकों, लेखकों, दस्तकारों को खाने के लिए सामान देते थे। जो किसान और चरवाहा होते थे, चरवाहा क्या करते थे? पशुओं का दूध देते थे, घी देते थे, और किसान क्या देते थे? किसान देते थे अनाज। कक्षा 12 का पाठ मैंने आपको करवा दिया है। नीचे वाले जितने भी यूनिट थी कठिन कठिन वो सारी करवा दी है। playlist में जाके देखो बजरंग जी, पूरा का पूरा मैटर करवा दिया है। और नगेंद्र जी कह रहे हैं कि सर आप हमें इग्नोर करते हो यार, क्या बात कर रहे हो नगेंद्र, इतना इतना भी झूठ मत बोलो, रोज कमेंट देखता हूं मैं। और अगर आप रोज आते हो ना तो कल के ही आप दिखा दो, आज के दिखा दो, परसों के दिखा दो, और आप आए और हमने आपको इग्नोर किया, आप स्क्रीनशॉट भेज देना, ठीक है। चलो कोई बात नहीं है। पौधों के अवशेषों से पता चलता है कि हड़प्पा के लोग गेहूं, जौ, दाल, मटर एंड धान, धान, तिल और सरसों उगाते थे। अब ये उगाते थे तो किससे उगाते थे? हालांकि हल का अवशेष तो नहीं मिला है, हल का अवशेष तो नहीं मिला है क्योंकि हल लकड़ी के बने होते थे और लकड़ी को आपको पता है कि दीमक खा जाती है। लेकिन मिट्टी का हल प्राप्त हुआ है जो कि एक खिलौना हल है, जो क्या है? खिलौना हल है। तो इससे पता चलता है कि यहाँ के जो लोग थे उनके हल इसी तरीके के होते रहे हैं। वर्तमान में हल कैसा होता है? वर्तमान में हालांकि आपने तो देखा भी नहीं होगा हल, ऐसे ऊंट के हल लगता है, यहां पर ये, ये वाला भाग ऊंट के पीछे लगा दिया जाता है, जोड़ दिया जाता है, यहां से अनाज डाला जाता है और यहां पर एक लोहे का लगा होता है। यहां पर ये है ना, इससे क्या होता है, ये मिट्टी के अंदर चलता है तो मिट्टी जो है वो उसमें बीज डलता जाता है। तो ज़मीन की जुताई के लिए हल का प्रयोग एक नई बात थी। हड़प्पा काल के हल तो नहीं बचे क्योंकि ये प्राय लकड़ी के बनाए जाते थे, लेकिन हल के आकार के खिलौने मिले हैं हमें। सिंचाई के लिए लोग कुछ तरीके तरीके अपनाए। संभवतः पानी का संचय किया जाता था, यानी पानी को इकट्ठा किया जाता था। ज़रूरत पड़ने पर उसमें जो है वो फ़सलों की सिंचाई की जाती थी, ठीक है। और हड़प्पा के लोग गाय, भैंस, भेड़, बकरी भी पाला करते थे। गाय, भैंस, भेड़ और बकरी को पालते थे और बस्तियों के आसपास तालाब और चरावाहा चारागाह होते थे, जिनसे कि ये अपनी पशुओं को पाल सके, अपनी पशुओं के लिए भोजन की व्यवस्था जो है वो कर सके। फिर आपके नोट्स पढ़ लें और एनसीईआरटी बुक नहीं पढ़े, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट चलेगा। हमने जो वन लाइनर क्वेश्चन बनाए हैं, हमने जो आपको यहाँ ये जो डिटेल क्लासें पढ़ा रहे हैं ना हम आपको एनसीईआरटी की, हर एक लाइन को इंक्लूड किया है, कुछ भी नहीं छोड़ा, आपको बुक पढ़नी ना पड़े, इसीलिए ये सेशन हम कर रहे हैं। अगर मान लो आपको सेशन देखने के बाद अगर बुक पढ़नी पड़े तो फिर हमारा यहाँ पर टाइम बर्बाद करना किसके लिए बेफालतू का हुआ। आपको बुक ना पढ़नी पड़े इसीलिए हमने एनसीईआरटी के आरबीएसई के वन लाइनर क्वेश्चन बनाए, डिटेल सेशन बनाए कि आपको अब ना पढ़नी पड़े, आप क्लास में आओ, पीडीएफ डाउनलोड करो, इन नोट्स से पढ़ो, आपको बुक नहीं पढ़नी पड़ेगी। ये पूरा हंड्रेड परसेंट दावा है, कोई भी रेंडमली कोई चैप्टर उठा के चेक कर सकते हैं। गुजरात में हड़प्पा कालीन नगर का सूक्ष्म निरीक्षण करते हैं। देखिए, कच्छ के इलाके में खदीर बेत के किनारे, खदीर बेत के किनारे धोलावीरा नामक एक जो है वो नगर बसा हुआ है। वहाँ साफ पानी मिलता है और जमीन भी उपजाऊ है। साफ पानी यानी मीठा पानी। जहाँ हड़प्पा सभ्यता के कई नगर दो भागों में विभक्त है, वहीं धोलावीरा नगर को तीन भागों में बांटा गया। देखो, हम सिंधु घाटी सभ्यता में पढ़ते हैं कि जनरली जितने भी नगर हैं वो दो भागों में बंटे हुए हैं। किस तरीके से बंटे हुए दो भागों में? एक भाग ऊँचा होता है जहाँ पर क्या रहते हैं, शासक रहते हैं। दूसरा भाग थोड़ा सा इसके नीचे होता है जहाँ कौन रहते हैं, सामान्य नागरिक रहते हैं, है ना। जनरली हमने यही देखा है, यही देखा है। लेकिन ये जो धोलावीरा नगर है इसको तीन भागों में बांटा गया था। ये एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन बनता है कि धोलावीरा जो कि सिंधु घाटी सभ्यता का महत्वपूर्ण नगर था, कितने भागों में बांटा गया था? तीन भागों में बांटा हुआ था ये। कितने भागों में? तीन भागों में।
देखिए, तीसरा भाग क्या था? दो तो ये भाग ही थे। इसके हर हिस्से के चारों ओर जो है वो पत्थर की ऊंची ऊंची दीवारें बनाई गई। इसके अंदर जाने के लिए बड़े बड़े प्रवेश द्वार बनाए गए। इस नगर में एक खुला मैदान था जहां सार्वजनिक कार्यक्रमों का आयोजन किया जाता था। यहां मिले कुछ अवशेषों से हड़प्पा लिपि के बड़े बड़े अक्षरों को पत्थरों पे खोदा पाया गया। यानी हड़प्पा लिपि से संबंधित जो अक्षर थे उनको बड़े बड़े पत्थरों पर जो है वो लिखा हुआ मिला है। इसके बाद बात करें तो इन अभिलेखों को संभवतः लकड़ी से जड़ा गया था, यानी इन की चारों ओर लकड़ी की फ्रेम लगाई गई थी। यह एक अनोखा अवशेष है क्योंकि आमतौर पर हड़प्पा के लेख मुहर जैसे होते हैं, छोटे होते हैं, लेकिन यहां पर हमें बड़े बड़े लेख प्राप्त हुए हैं बड़े बड़े पत्थरों पर, छोटी वस्तुओं पर ही ये जनरली पाए जाते हैं। गुजरात की खंबात की खाड़ी में मिलने वाली साबरमती की एक उपनदी है। ये जो साबरमती नदी है उसकी एक उपनदी के किनारे लोथल नगर बसा हुआ है और लोथल नगर ऐसे स्थान पर बसा है जहां कीमती पत्थर जैसे कच्चा माल आसानी से मिल जाता था। क्वेश्चन पूछा जा सकता है, सिंधु घाटी सभ्यता का एक प्रमुख स्थल लोथल किस लिए प्रसिद्ध था? निम्न में से किस कारण प्रसिद्ध था? तो ये किस कारण प्रसिद्ध था? कीमती पत्थर के लिए प्रसिद्ध था। यहां पर आपको पत्थर, शंख और धातुओं से बनाई गई चीजों के जो है वो महत्वपूर्ण केंद्र था ये। इस नगर में एक भंडार गृह भी है। इस भंडार गृह से कई मुहरे एंड मुद्रांकन या मुहरबंदी जो है वो गिल्ली मिट्टी पर दबाने से बनी छाप जो होती है उसे मुहरबंदी कहते हैं। ठीक है, ये प्राप्त हुई है। लोथल का बंदरगाह दिखाया गया है। ये लोथल बंदरगाह है जहां पर पानी के शिप वगैरह आके रुकते थे और माल का इंपोर्ट एक्सपोर्ट होता था। ठीक है, ये देखो, ये है आपकी मुद्रांकन या मुहरबंदी है। आपने अगर कोई गवर्नमेंट लेटर देखा है या गवर्नमेंट कोई आदेश देखा है तो आप देखोगे कि क्या होता है। जैसे मान लीजिए ये कोई लेटर है, सरकार की तरफ से आया है ना लेटर, ये होता है ना लेटर इस प्रकार का, तो यहां पर एक जो है वो लाख लाख जो होता है ना, चूड़े वाला लाख, जिससे चूड़ियां बनती है, महिलाओं के चूड़े बनते हैं, लाख के चूड़े, तो उस लाख को यहां पे डालकर उस पे एक स्टाम्प मार दी जाती थी। और ये इसलिए किया जाता था ताकि इसे सिक्योरिटी रहे। सिक्योरिटी कैसे रहेगी? अगर ये स्टाम्प यहां से खुली मिल जाती कहीं पर तो इसका अर्थ होता था कि इस लेटर को किसी ने बीच में पढ़ा है, और अगर ये स्टाम्प सही होता तो इसका अर्थ ये होता कि हाँ लेटर सुरक्षित है और किसी ने इसको खोल के नहीं देखा है। ठीक है, तो मुहरों का प्रयोग सामान से भरे उन डिब्बों या थैलों को चिन्ह करने के लिए किया जाता था, होगा, जिन्हें एक जगह से दूसरी जगह भेजा जाता था। थैले को बंद करने के बाद उनको मुहरों पर गीली मिट्टी पोत कर उन पर जो है मुहर लगाई जाती थी मुहानों पर। जैसे मान लो कोई एक जैसे कट्टा है, ये कट्टा है, कट्टा मीन क्या, कट्टा मीन थैला, ये एक थैला है, ये इसका मुंह है, इस मुंह को यहां से रस्सी से बांध दिया जाता था और इसके ऊपर जो है वो क्या करता था, गिल्ली मिट्टी पोत दी जाती थी और उसके ऊपर मोहर लगा दी जाती थी। क्या लगा दी जाती थी? मोहर लगा दी जाती थी। अब मान लो अगर मैं इस थैले को खोलने का प्रयास करूंगा तो मिट्टी क्या होगी, टूटेगी वहां से और वो मोहर वहां से खंडित हो जाएगी और इससे सामने वाले को पता चल जाता था कि ये जो थैला आया है या ये जो सामान आया है इसके साथ छेड़छाड़ की गई है। ठीक है, यानी सीधा सीधा कहने का अर्थ था कि उस टाइम एक स्थान से दूसरे स्थान पर वस्तुओं को सुरक्षित तरीके से बेचने के लिए इस तरीके का कार्य किया जाता था। ठीक है, इसके बाद सभ्यता के अंत का रहस्य कि भैया इतनी बेहतरीन सभ्यता, इतनी उच्च टेक्नोलॉजी की सभ्यता कैसे अंत हो गई। अब देखो गाइड में आप पढ़ोगे ना तो उसमें अलग-अलग विद्वान दिए होते हैं कि भैया इस विद्वान के अकॉर्डिंग सभ्यता का अंत इस कारण हुआ, इस विद्वान के कारण सभ्यता का अंत इस कारण हुआ, लेकिन उनको नहीं माना जा सकता ऑथेंटिक। ऑथेंटिक किनको माना जाएगा? इसको माना जाएगा, एनसीईआरटी है। एनसीईआरटी और जो आईएएस की बुक होती है, यूपीएससी की बुक होती है, उसमें तो स्पष्ट लिखा होता है एनसीईआरटी के अनुसार सिंधु घाटी सभ्यता का अंत इस कारण हुआ। एनसीईआरटी ज्यादा वैलिड है। तो देखिए लगभग जो है वो 3900 साल पहले एक बड़ा बदलाव देखने को मिलता है। अचानक लोगों ने इन नगरों को छोड़ दिया, लेखन, मुहर और बाटों का प्रयोग बंद हो गया, दूर दूर से कच्चे माल का आयात काफी कम हो गया, मोहनजोदड़ो में सड़कों पर कचरे के ढेर बनने लगे, जल निकासी प्रणाली नष्ट हो गई और सड़कों पर झुग्गी नुमा घर बनाए जाने लगे। कुछ विद्वानों का कहना है कि नदियां सूख गई, ये जो सिंधु नदी है वो सूख गई होगी। अन्यों का कहना है कि जंगलों का विनाश हो गया। इसका कारण ये हो सकता है कि ईंट पकाने का, ईंट पकाने के लिए ईंधन की जरूरत पड़ती थी और इसके अलावा मवेशियों के लिए बड़े-बड़े झुंडों से चारागाह और घास वाले मैदान समाप्त हो गए होंगे। कुछ इलाकों में बाढ़ आ गई होगी, लेकिन इन कारणों से यह स्पष्ट नहीं हो पाता कि सभी नगरों का अंत कैसे हो गया, क्योंकि बाढ़ और नदियों को के सूखने का असर कुछ इलाकों में हुआ होगा, लेकिन सारे इलाकों में तो नहीं हो सकता। तो इस प्रकार जो है पूर्णतः एक जो ऑथेंटिक तो नहीं है, लेकिन सब विद्वानों ने अपना अपना अलग अलग बताया है। आधुनिक पाकिस्तान के सिंध और पंजाब की बस्तियां उजड़ गई। कई लोग पूर्व और दक्षिण के इलाकों में नई छोटी बस्तियों में जाकर रहने लगे। अब यहां से क्वेश्चन क्या बनता है कि सिंधु घाटी सभ्यता से लोग किस दिशा में आगे बढ़े, क्योंकि यहां से लोग गए ही थे कहीं ना कहीं, तो वो किस दिशा में आगे गए, तो ये भी एक क्वेश्चन बन सकता है कि ये लोग पूर्व और दक्षिण इलाकों में जो है वो चले गए। सिंधु घाटी सभ्यता से इधर पूर्व की ओर ये चलने लगे, पूर्व की ओर चले गए उस स्थान को छोड़कर। ठीक है, इसके बाद देखिए मैं इनके वन लाइनर क्वेश्चन करवाऊंगा तब और जो मोस्ट चीजें हैं वो बाहर निकल जाएगी। हालांकि इसमें भी मैंने जो है वो हाईलाइट किया हुआ है। नील नदी के आसपास वाले इलाकों को छोड़कर मिस्र को अधिक, मिस्र का, आ, मिस्र का अधिकांश भाग रेगिस्तान है। लगभग पांच हजार साल पहले मिस्र के शासन करने वाले राजाओं ने सोने, चांदी, हाथी दांत, लकड़ी और हीरे जवाहरात लाने के लिए अपनी सेनाओं को दूर दूर तक भेजा करते थे। उन्होंने बड़े बड़े मकबरे बनाए जिन्हें पिरामिड कहा जाता है। ये पिरामिड आप देख रहे हैं, ये आपको जो है जनरली मिस्र में ही मिलते हैं इस प्रकार के पिरामिड। ये वो मम्मी है, ऐसे वो मम्मी वाली मूवी आई थी ना जिसमें मम्मी जिंदा हो गई थी, तो वो ऐसी होती थी। इसको क्या बनाया, इसको इसलिए बनाया जाता था ताकि जो मृत शरीर है उसको सुरक्षित रखा जाए। राजाओं के मरने पर उनके शवों को इन्हीं पिरामिडों में जो है वो दफनाकर सुरक्षित रखा जाता था। इन शवों को मम्मी कहा जाता था। इनके शवों के साथ और भी अनेक चीजें दफनाई जाती थी, खाद्यान्न, पेय वस्त्र, गहने, है ना, बर्तन, वाद्य यंत्र, हथियार, जानवर, है ना। कभी कभी कुछ शव के साथ सेवक और सेविकाएं भी दफना दी जाती थी। ये मिस्र की सभ्यता की चर्चा कर रहे हैं। हालांकि मिस्र की सभ्यता हमारे सिलेबस में नहीं है, लेकिन छोटी सी लाइन है, पढ़ लेते हैं, एनसीईआरटी में शामिल थी इसलिए। बाकी अपने तो सिंधु घाटी सभ्यता है और इसके बाद वैदिक सभ्यता है। नेक्स्ट जो चैप्टर है वो वैदिक सभ्यता से ही संबंधित है। लेकिन मजे की बात देखना है, मिस्र के लोग के दिमाग में क्या होता था कि जब राजा की मृत्यु होती थी तो उसके साथ राजा को तो दफनाया ही जाता था क्योंकि उसकी मृत्यु हो गई, लेकिन राजा के साथ दास दासियों को दफनाया जाता था। यानी कहीं ना कहीं, और इसके अलावा देखो खाद्यान्न यानी गेहूं, अनाज, चावल वगैरह, पेय पदार्थ, पानी की बोतलें, घड़े, वस्त्र, नए नए वस्त्र, गहने, सोने चांदी के गहने, बर्तन, वाद्य यंत्र, हथियार और जानवर, और इसके अलावा दास दासी। यानी कहीं ना कहीं जो है आज से पांच हजार साल पहले भी लोगों के मन में ये जिज्ञासा रही होगी या जिज्ञासा रहती होगी कि मरने के बाद आखिर होता क्या है।
आज भी हमारे मन में है, आज भी वैज्ञानिक इस नतीजे तक नहीं पहुंच पाए हैं कि मृत्यु के बाद क्या, मृत्यु के बाद क्या, एक व्यक्ति की जब मृत्यु हो जाती है तो क्या होता है। कहते हैं कि आत्मा होती है जो बाहर निकल जाती है शरीर से और उसके बाद ये शरीर जो है वो निष्क्रिय हो जाता है और ये खंडित होने लगता है। कुछ समय के बाद बॉडी सड़ जाती है, गल जाती है, इसलिए उसे उचित समय पर दफनाया या जलाया जाता है। तो आज से 5000 साल पहले भी मिस्र सभ्यता के लोगों के मन में या फिर सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों में भी हमने देखा है कि सिंधु घाटी सभ्यता के लोग भी क्या करते थे, जब दफनाते थे तो उसके साथ बर्तन, कपड़े, सोने चांदी के गहने, ये सब दफनाते थे। तो कहीं ना कहीं उन्हें ऐसा लगता था कि मृत्यु के बाद भी एक जीवन है और उस जीवन के लिए ये सारी चीजें हमें देनी चाहिए ताकि इस व्यक्ति को आगे जो है वो दिक्कत ना आए। आज भी आप गांव में जैसे मान लो कि ऐसे आप बूढ़ी दादी को, नानी को या गांव की महिलाओं को बात करते हुए, ऐसे धर्म कर्म की बात करते देखेगी, हाय रामारी मैं तो रोजीना सत्संग में जाऊं और भाई मैं तो दान करूं, दो रोटी तो सांडा ने दूं और चार रोटी लेके चालूंगे, मेरा दो सांड तो बंदीड़ा है बेचारा, मैंने डीक बोक रहा सगड़ा ना आधी आधी रोटी दे के जाऊं और चार रोटी दे के जाऊं कुत्ता ने। धर्म कर्म ही आगे काम आओगे आपा अब जद रोटी देस्या जद तो आपा ने आगे मिलसी। ऐसे आपस में महिलाएं बात करती है। यानी कहीं ना कहीं ये विश्वास है कि मृत्यु के बाद भी कुछ है और ये जो विषय है वो आज से 5000 साल पहले भी ऐसा ही था। यानी 5000 साल बाद भी हम ये पता नहीं लगा पाए कि मृत्यु के बाद भी कुछ है क्या या कुछ नहीं है क्या, है ना। आगे देखिए, पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिएगा। ये सिंधु सभ्यता का टॉपिक आपका खत्म हो चुका है। इसके बाद नेक्स्ट चैप्टर आपका आता है कौन सा, चैप्टर नंबर 4, क्या बताती है हमें किताबें और कब्रें। किताबें और कब्रें हमें क्या बताती है, चैप्टर नंबर 4 की चर्चा करते हैं। अब देखो इन चैप्टरों के नाम पे मत जाना, बाकी ये चैप्टर सिंधु घाटी सभ्यता, वैदिक सभ्यता से ही जुड़े हुए हैं। रणजीत कैसे हो आप? मैं थोड़ा पानी पीता हूं फिर आगे बढ़ते हैं।
देखिए क्या बताती है किताबें और खबरें। अब जो अभी अभी बच्चे जुड़े हैं उनके मन में आ रहा होगा गुरुजी के पढ़ाओ थे, मैं तो REET की तैयारी करना आया, है ना, ऐसा मन में आ रहा होगा। देखो मेरे भाइयों, जो अभी अभी आप जुड़े हैं इस परिवार से, तो आपको मैं बिल्कुल बता देना चाहता हूं कि हम REET के SST के सारे टॉपिक एनसीईआरटी से कर चुके हैं और उसी क्रम में हमारे बचे हुए टॉपिक हम कर रहे हैं जिसमें हम सिंधु घाटी सभ्यता पढ़ चुके हैं और अब हम वैदिक सभ्यता पढ़ने वाले हैं। ठीक है, वैदिक सभ्यता पढ़ने वाले हैं। बीच बीच में क्लास ना पढ़े, बिल्कुल govind लाल जी नहीं पढ़ेंगे, आपकी बात को हम मानेंगे। ये लो आगे बढ़ते हैं। चलो देखो, दुनिया के प्राचीनतम ग्रंथों की बात करते हैं तो वेद जो है वो चार बताए गए हैं, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद। चार वेदों की चर्चा करी गई है कि चार प्रकार के वेद हैं। ऋग्वेद है, सबसे प्राचीन है ऋग्वेद, सामवेद है, यजुर्वेद है और अथर्ववेद है। वेद कितने होते हैं? चार होते हैं। सीधा क्वेश्चन, सरल क्वेश्चन, निम्न में से वेद कितने होते हैं? चार होते हैं। चार वेदों के नाम याद हो गए। चलो आगे, सबसे पुराना वेद कौन सा है? तो ऋग्वेद सबसे पुराना है, जिसकी रचना लगभग 3500 वर्ष पहले की गई थी, यानी 3500 साल पहले इसकी रचना की गई थी। यानी सिंधु घाटी जो सभ्यता है उसके बाद का युग वैदिक काल है, यह बात याद रखना आप। सिंधु घाटी सभ्यता के बाद शुरू हुआ वैदिक काल, तो वैदिक काल से पुरानी क्या है? सिंधु घाटी सभ्यता है, यह भी आप याद रखना, ठीक है। ऋग्वेद में 1000 से ज्यादा प्रार्थनाएं हैं। क्वेश्चन पूछा जाएगा ऋग्वेद किससे संबंधित है? तो इसमें ईश्वर को प्रसन्न करने के लिए, भगवान की स्तुति करने के लिए प्रार्थनाएं दी गई है कि हम कैसे ईश्वर को प्राप्त कर सकते हैं। तो क्या ईश्वर हमें मिल सकते हैं? क्या ईश्वर हमें मिलते हैं? क्या ऐसा कोई तरीका है जिससे हम भगवान को देख सके? बिल्कुल है, कहीं ना कहीं तो कुछ ऐसा है। आपने देखा होगा, इसके बाद बौद्ध और जैन धर्म पढ़ेंगे हम, उसमें महावीर स्वामी, महावीर बुद्ध कहते हैं कि वो घर से निकल गए, बारह वर्ष तक पीपल के पेड़ के नीचे बैठकर तपस्या की। तो वो किनको याद कर रहे थे तपस्या में?
वो ध्यान मुद्रा में किनको याद कर रहे थे, किनके मंत्रों का उच्चारण कर रहे थे ना, कुछ तो कुछ वो ध्यान मुद्रा में कर ही रहे थे, तो वो इन्हीं मंत्रों का उच्चारण कर रहे थे, है ना। हो सकता है कि जैसे मुस्लिम धर्म में अलग तरीके के मंत्र है, हिंदू धर्म में अलग तरीके के मंत्र हैं, लेकिन कुछ ना कुछ ऐसी टेक्निक है, कुछ ना कुछ ऐसे शब्द हैं जिनको अगर हम सच्चे मन से और पूरा ध्यान केंद्रित करें तो ईश्वर हमें दर्शन देते हैं। और इस बात को बताने के लिए क्या कहा गया कि महावीर गौतम बुद्ध को ज्ञान प्राप्ति हुई, है ना, ज्ञान प्राप्ति हुई। तो वो ज्ञान प्राप्ति क्या है? वो ज्ञान प्राप्ति ईश्वर दर्शन है। अगर जिसको ईश्वर के दर्शन हो गए ना, उसको तो सर्वश्रेष्ठ ज्ञान प्राप्त हो जाता है, है ना। तो देखिए, ऋग्वेद में एक हजार से ज्यादा प्रार्थनाएं हैं जिन्हें सूक्त कहा गया है। क्या कहा गया है? सूक्त कहा गया है। सूक्त का मतलब होता है अच्छी तरह से बोला गया। ये विभिन्न देवी देवताओं की स्तुति में रचे गए हैं और इनमें तीन देवता बहुत ही महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन क्या पूछा जाएगा? ऋग्वैदिक काल के महत्वपूर्ण देवता कौन-कौन थे, या ऋग्वैदिक काल में किन की पूजा की जाती थी? अग्नि की की जाती थी, इंद्र की की जाती थी और सोम की की जाती थी। अग्नि तो हो गई अग्नि देवता, वैसे ये प्रकृति पूजा ही है एक तरीके से। इंद्र जो है वो बरसात के देवता हैं, तो वर्षा की पूजा और सोम की पूजा जो है वो की जाती थी। अग्नि आम आग की देवता है, इंद्र युद्ध के देवता हैं और जल के देवता हैं। सोम एक पौधा है जिससे एक खास पेय पदार्थ बनाया जाता है, ठीक है। इसके बाद ऋग्वेद की भाषा कैसी है? ऋग्वेद को किस भाषा में लिखा हुआ है? संस्कृत भाषा में, वैदिक संस्कृत कहलाती है ये, है ना, संस्कृत या वैदिक संस्कृत में लिखा हुआ है। अब हम हिंदू लोगों की क्या दिक्कत है? जितने भी लोग मुस्लिम हैं, मुस्लिम जितने भी लोग हैं, उनके दिमाग में अल्लाह के प्रति कोई भी डाउट नहीं है। कभी आपने किसी मुस्लिम व्यक्ति को, किसी मुस्लिम लड़की को, किसी मुस्लिम लड़के को सोशल मीडिया पर या कहीं पर भी आपने ऐसे कहते सुना है कि अल्लाह नहीं होते? सुना है आपने कभी ऐसा कहते हुए? या ऐसे कहते सुना होगा मैं तो अल्लाह को मानू? कभी नहीं सुनोगे आप। आपको एक भी उदाहरण मुझे नहीं लगता कि मिल जाएगा कि कोई भी मुस्लिम ये कह दे कि अल्लाह नहीं होता है या हम अल्लाह को नहीं मानते हैं। लेकिन हिंदू धर्म में आपको हजारों ऐसे लोग मिल जाएंगे, लाखों ऐसे लोग मिल जाएंगे जो ऐसे कह देते हैं, ना रे के भगवान भगवान की गोनी है, सब बामणांगा ब्राह्मणांगा करिडार आंगा करिडा फंड है गए।
बहुत सारे लोग ऐसे कह देंगे कि राम कौन था, कोई राम नहीं था, भगवान होते ही नहीं है। यानी हमारे हिंदू धर्म में नास्तिक ज़्यादा है, आस्तिक भी ज़्यादा है तो नास्तिक भी ज़्यादा है, लेकिन मुस्लिम धर्म में आपको ऐसे रियर चांस में ही उदाहरण कभी देखने को नहीं मिलेगा। इसका कारण क्या है सबसे बड़ा? क्योंकि मुस्लिम धर्म के अंदर बच्चे की जो शिक्षा होती है शुरुआती दौर की, वो अरबी भाषा में होती है। अरबी या जो उनकी सॉरी उर्दू भाषा, उर्दू उर्दू में शिक्षा होती है, होती है कि नहीं होती? हर बच्चा मुस्लिम धर्म का लड़का हो या लड़की हो, मदरसे में जाकर वो उर्दू पढ़ता है। और उनकी कुरान किसमें लिखी है? उर्दू में लिखी है। तो कुरान को पढ़ना उनके लिए आसान हो गया, चाहे वो साइंस ना जाने, चाहे वो मैथ ना जाने, चाहे वो इंग्लिश ना जाने, लेकिन वो उर्दू जानते हैं। और उर्दू जानने का सबसे बड़ा फायदा क्या होता है कि वो कुरान को पढ़ सकता है आसानी से। और कुरान को जो पढ़ लेगा वो कभी ये नहीं कहेगा कि अल्लाह नहीं होते। हिंदू धर्म की सबसे बड़ी दिक्कत क्या है कि यहाँ पर ज्ञानी तो बहुत हैं, ज्ञानी बहुत हैं, लेकिन ऋग्वेद पढ़ना ही नहीं आता, सामवेद पढ़ना नहीं आता, अथर्ववेद पढ़ना नहीं आता उनको। क्यों नहीं पढ़ना आता? इंग्लिश बहुत आती है बट संस्कृत नहीं आती है। और संस्कृत नहीं आती है, संस्कृत न आने के कारण हम इन इन ग्रंथों को नहीं पढ़ पाते हैं। रामचरित मानस हो, महाभारत हो, ऋग्वेद हो, सामवेद हो और हिंदू धर्म के हजारों ग्रंथ जिनको वैदिक संस्कृत में लिखा गया हम नहीं पढ़ पाते हैं। और जब हम अपने धर्म की किताबों को नहीं पढ़ पाएँगे तो हम धर्म पर विश्वास कैसे करेंगे? और यही कारण है कि हिंदू धर्म में सबसे ज्यादा यह दिक्कत है। तो इसलिए हमें सब धर्मों का सम्मान करना चाहिए, लेकिन अपने धर्म को जानने का प्रयत्न करना चाहिए। जब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई विद्वान साथियों, तो अंग्रेजों ने क्या कहा था? विदेशों में जब पत्रकार अंग्रेजों का इंटरव्यू लेते थे कि भाई आपने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को ऐसे कुचल दिया और ये अठारह सौ सत्तावन की जो अंग्रेजों ने कहा कि ये कोई क्रांति वगैरह तो नहीं थी, ये जो एक ऐसा ऐसा युद्ध था जो असभ्य लोग और सभ्य लोगों के मध्य हुआ था। अंग्रेजों ने कहा कि हम सभ्य हैं और जो हिंदुस्तानी हैं, जो भारतीय हैं, वो असभ्य हैं, उनकी कोई संस्कृति नहीं है, उनकी कोई सभ्यता नहीं है, वो बिल्कुल जानवरों जैसे हैं। तो जब उन्होंने उन्होंने हम सभ्य लोगों को देखा तो हम पे वो टूट पड़े। और इस बात से भारत के जो विद्वान लोग थे ना, बड़े व्याकुल हुए वो।
देखो, तब नारा आया वेदों की ओर लौटो। किसने दिया था कमेंट करके बताओ फट से। वेदों की ओर लौटो नारा तब दिया गया था क्योंकि भारतीयों को अंग्रेजों ने विदेशों में यह साबित कर दिया कि भारतीय लोगों की कोई संस्कृति नहीं है, कोई सभ्यता नहीं है, ये तो बिल्कुल जानवर जैसे हैं, असभ्य हैं ये। तब जाके ऐसे नारे दिए गए, लोगों को पढ़ाया गया, संस्कृत में शिक्षा प्रारंभ की गई ताकि हम अपने वेदों को पढ़ें, अपने पुराने ग्रंथों को पढ़ें, ताकि हमें पता हो कि हम क्या हैं, हमारे देश का इतिहास क्या है और हम कहां से आए हैं, क्यों हम विश्वगुरु कहलाते थे। तब लोगों ने जब पढ़ाई शुरू की और समाज का अधिकतर जो कम से कम उच्च वर्ग शिक्षा से जुड़ा, तब जाके जो है हमें अपना ज्ञान हुआ। आज लाखों हिंदू ऐसे हैं जिनको खुद का ज्ञान नहीं है कि वो हिंदू कैसे हैं, उनके क्या हिस्ट्री है, क्या वो उनका वजूद क्या है, क्योंकि हमें संस्कृत नहीं आती है और संस्कृत नहीं आने के कारण हम अपने ग्रंथों को नहीं पढ़ पा रहे हैं। और अगर ट्रांसलेट होता है किसी भी ग्रंथ का तो ट्रांसलेशन में बहुत सारी दिक्कतें भी आ जाती है। बिल्कुल स्वामी दयानंद सरस्वती ने कहा था वेदों की ओर लौटो। तो याद करने वाली बातें क्या है, ये तो बीच में ऐसी ज्ञान की बात हो गई। कभी-कभी क्या है कि ज्ञान की बातें निकल आती है ना, तो हालांकि थोड़ा सा डिस्टर्ब हो जाता है। देखो, इंद्र, अग्नि और सोम को पूजा जाता था। इंद्र आग के देवता, सॉरी इंद्र युद्ध और जल के देवता, अग्नि के देवता, अग्नि जो है आग की देवता है और सोम एक पौधा है, यानी प्रकृति की पूजा की जाती थी। इसके बाद देखिए संस्कृत और अन्य भाषाओं की बात करते हैं तो संस्कृत भाषा भैरोपीय, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। संस्कृत भाषा किस परिवार की भाषा है? संस्कृत भाषा या हिंदी भाषा? हिंदी भाषा, संस्कृत भाषा, भारत की जितनी भी भाषाएं हैं वो सारी की सारी भारोपिया परिवार से है। भारोपिया परिवार क्या है? भारत तथा यूरोप के मिक्स रूप को क्या कहते हैं? भारोपिया कहते हैं। तो संस्कृत जो है वो भारोपिया भाषा परिवार का हिस्सा है। ये एक मोस्ट क्वेश्चन बनता है। बड़े बड़े बच्चे जो बड़ी बड़ी कोचिंग में पढ़ के आते हैं ना, वो भी एक क्वेश्चन कभी कभी अगर ना पढ़ा हो तो बता नहीं पाएंगे। भारत की कई भाषाएं जैसे असमिया, गुजराती, हिंदी, कश्मीरी, सिंधी, एशियाई भाषा जैसे कि फारसी, यूरोप की बहुत सारी भाषाएं जैसे कि अंग्रेजी, फ्रांसीसी, जर्मन, यूनान, इतावली, स्पेनिश आदि सभी जो है वो इसी भारोपिया परिवार से जुड़ी हुई है। उन्हें एक भाषा परिवार इसलिए कहा जाता है क्योंकि आरंभ में उनमें कई शब्द एक जैसे थे। उपमहाद्वीप यानी भारत, जहां पर भी उपमहाद्वीप नाम आएगा एनसीईआरटी में उसका अर्थ होगा भारत। तो भारत में दूसरी भा, दूसरे भाषा परिवारों की भाषाएं बोली जाती है। उदाहरण के लिए पूर्वोत्तर प्रदेशों में तिब्बत बर्मा परिवार की भाषा बोली जाती है। तमिल, तेलुगु और कन्नड़ जो है, मलयालम जो है वो द्रविड़ भाषा परिवार की भाषा है। जबकि झारखंड और मध्य भारत में कई हिस्सों में बोली जाने वाली भाषाएं ऑस्ट्रो एशियाटिक परिवार की भाषाएं हैं। यानी हमारे देश में अलग अलग परिवारों की भाषाएं भी बोली जाती है, ठीक है।
इसके बाद देखिए, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है राम रतन, यही तो हमारी सबसे बड़ी दिक्कत है कि हम जानते नहीं है। हमें टीवी पर दिखा दिया जाता है, मूवी में दिखा दिया जाता है कि पंडितों ने जो है वो कई वर्गों में बांट दिया, ऐसा कुछ नहीं है, किसी ने किसी को नहीं बांटा। हाँ, ये आप अगर वैदिक सभ्यता को और ज्यादा गहरा पढ़ोगे ना तो आपको ये बताया जाएगा कि जो वर्ग थे ना, जो वर्ण थे, अभी वर्ण पढ़ेंगे हम, चार वर्ण थे, चार वर्णों में बंटा हुआ था और वो भी कार्य के आधार पर बंटा हुआ था। लेकिन धीरे धीरे समाज में बदलाव आने से क्या होता है, समाज में बदलाव आने से क्या होता है, समाज में बदलाव आने से ये कार्य आधार न होकर जन्म आधार हो गया। ठीक है, इसमें किसी को दोषी ठहराना गलत बात है, कोई दोषी नहीं है इसमें, ये तो सिस्टम ऐसा क्रिएट होता गया आगे से आगे। देखो, ऋग्वैदिक, ऋग्वेद की पांडुलिपि का एक पन्ना, भूर्ज वृक्ष की छाल। क्वेश्चन पूछा जाएगा कि पांडुलिपि किस वृक्ष की छाल से बनाई जाती थी? पांडुलिपि किस वृक्ष की छाल से बनाई जाती थी? तो ये जो है वो भुर्ज, भुर्ज नामक एक वृक्ष है जो कि कश्मीर में पाया जाता है और लगभग डेढ़ सौ वर्ष पहले ऋग्वेद को सबसे पहली बार छापने के लिए इसका प्रयोग किया गया और इसी पांडुलिपि को देखकर अंग्रेजी अनुवाद तैयार किया हुआ है और इस पांडुलिपि, यह पांडुलिपि पुणे महाराष्ट्र में एक पुस्तकालय में सुरक्षित है। यानी ऋग्वेद को सबसे पहले इस भुर्ज नामक वृक्ष के पत्तों पर लिखा गया और इसको देखकर अंग्रेजों ने इसका अंग्रेजी में ट्रांसलेट किया। क्या किया? अंग्रेजी में ट्रांसलेट किया इसका, ठीक है। और ये कहां रख रखी गई है? पुणे और महाराष्ट्र के पुस्तकालय में। ऋग्वेद की प्रार्थनाओं में अन्य दूसरी नदियों, खास करके सरस्वती, सिंधु और उसकी सहायक नदियों का भी जिक्र है। गंगा और यमुना का उल्लेख सिर्फ एक बार ही हुआ है, ठीक है। लेकिन सरस्वती, सिंधु और उसकी सहायक नदियां, क्योंकि ये प्राचीन नदियां हैं, इनका उल्लेख जो है वो ज्यादा बार हुआ है। मवेशी, घोड़े और रथ देखो, ऋग्वेद में मवेशी, मवेशियों, बच्चों, खासकर पुत्रों और घोड़ों की प्राप्ति के लिए अनेक प्रार्थनाएं की जाती थी। यानी आपको पता है कि प्राचीन समय में जो धन था वो क्या था? मवेशी होते थे। आपके पास कितने पशु है, जितने ज्यादा जिसके पास पशु होंगे वो उतना ही ज्यादा धनवान माना जाता था, ठीक है। तो लोग ईश्वर से, जैसे आज आप जैसे मंदिर जाते हो ना, मंदिर जाके भगवान ने प्रसाद चढ़ोगे, हे भगवान जी हे बालाजी, अगर कोई मुस्लिम है तो अल्लाह के, अल्लाह से प्रार्थना करेगा, कोई सिख है तो वो गुरुद्वारे में जाके प्रार्थना करेगा। लेकिन प्रार्थना क्या करते हैं कि हे भगवान अब की बार जिया तिया करके नाको लगा दियो, बहुत परेशान हो गए, घर की गाली सुन सुन के, मोहल्ला रहेंगे गाली सुन सुन के, रिश्तेदारां का ताना सुन सुन के मैं दाप गयो भगवान, चाहे किया ही लगा दो, नाको लगा दो, मैं पढ़ने में कसर कौन छोड़ू, लेकिन थे मेरो साथ दो। यही करते हैं हम प्रार्थना, आज हमारी आवश्यकता यही है। लेकिन उस समय के लोग क्या प्रार्थना करते थे कि हे भगवान मने सौ गा दई, हे भगवान मने पांच सौ मवेशी दई, हे भगवान मेरे बेटो हुए। हालांकि बेटे वाली इच्छा तो आज भी बहुत सारे लोगों की है, है ना, बेटों वाली इच्छा तो आज भी है। तो मवेशी, बच्चे, घोड़े आदि को प्राप्त करने के लिए क्या की जाती थी? भगवान से प्रार्थना की जाती थी। घोड़ों को लड़ाइयों में रथ खींचने के काम में लाया जाता था। इन लड़ाइयों में मवेशी जीत कर लाए जाते थे। लड़ाइयां वैसे जमीन के लिए लड़ी जाती थी, जहां अच्छे चारागाह होते थे या जहां पर जो जैसी जल्दी तैयार हो जाने वाली फसल को उपजाया जाता था। कुछ लड़ाइयां पानी के स्रोत और लोगों को बंदी बनाने के लिए भी लड़ी जाती थी। यानी युद्ध क्यों लड़ते थे? अच्छी जगह के लिए लड़ते थे, पशुओं को छीनने के लिए लड़ते थे, यही युद्ध के कारण होते थे, है ना। महाभारत किस लिए हुआ था? जमीन के लिए ही हुआ था कि भैया आप हमें जो है वो कुछ भाग दे दीजिए, और इधर कौरव जो है ना मना कर दिए कि हम नहीं देंगे, हम आपको एक इंच भी जगह नहीं देंगे, और युद्ध हो गया। युद्ध में जीते गए धन को, युद्ध में जीते गए धन का कुछ भाग सरदार रख लेते थे, कुछ हिस्सा पुरोहित रख लेते थे, शेष धन आम लोगों में बांट दिया जाता था। कुछ धन यज्ञ करने के लिए प्रयुक्त होता था। यज्ञ की आग में आहुति दी जाती थी। आहुतियों में देवी देवताओं, आहुतियां देवी देवताओं को दी जाती थी। घी, अनाज और कभी-कभी जानवरों की भी आहुति दी जाती थी, है ना, पशु बलि जिसे कहते हैं। अधिकांश पुरुष इन युद्धों में भाग लेते थे। कोई स्थायी सेना नहीं होती थी, लेकिन लोग सभाओं में मिलते जुलते और युद्ध व शांति के विषय पर सलाह मशवरा करते। वहां ये लोग ऐसे लोगों को अपना सरदार चुनते थे। यानी वैदिक काल में सेना नहीं होती थी, सारे ही लोग जो होते थे, गांव के जितने भी लोग हैं वो सारे ही युद्ध लड़ना जानते थे, ठीक है, स्थायी सेना नहीं रखते थे। और लोग जो दस पंद्रह दिना में मीटिंग जिया करता रहता, यही बेरो पड़ियो को भाई अपन युद्ध करना है तो सारा घर मुंह एक एक आदमी जाता और युद्ध लड़के वापस आ जाता। ऐसे आज भी बहुत सारे देश है जहां पर हर व्यक्ति, जैसे चाइना में ही है, दूर क्यों जाएं, चाइना में हर चाइनीज व्यक्ति को मिलिट्री का एक कोर्स करना पड़ता है, यानी मिलिट्री की ट्रेनिंग लेनी पड़ती है। भारत में भी इसी तरीके से अग्निवीर की शुरुआत की गई है कि भारत के हर व्यक्ति को क्या दी जाए? ट्रेनिंग दी जाए। ट्रेनिंग दी जाए जिससे क्या होगा कि हर व्यक्ति लड़ने के लिए सक्षम होगा और जब भी आवश्यकता पड़ेगी फट से उनकी भर्ती कर ली जाएगी। ट्रेनिंग देनी तो बहुत ज़रूरी है है ना? इसके बाद देखिए, लोगों की विशेषताएँ, लोगों की विशेषता बताने वाले शब्द, ऐसे दो समूह हैं जिनका वर्गीकरण काम के आधार पर किया गया। पुरोहित जिन्हें कभी कभी ब्राह्मण कहा, पुरोहित जिन्हें ब्राह्मण कहा जाता था, जो पुरोहित होते थे वो ही ब्राह्मण कहलाए आगे चलकर। तरह तरह के यज्ञ और अनुष्ठान करते थे। दूसरे लोग कौन होते थे? राजा होते थे। एक तो पुरोहित होता था और एक राजा होता था। कोई भी जो राजा होता था उसके साथ एक पुरोहित होता था। पुरोहित का काम क्या था? राजा को सही दिशा निर्देश देना, राह दिखाना। क्या दिखाना? राह दिखाना, राह दिखाना। यानी राजा जो फैसले लेता था उसमें पुरोहित की बहुत ज़्यादा मंजूरी लेता था वो। जनता या पूरे समुदाय के लिए दो शब्दों का इस्तेमाल होता था। एक था जन, जनता के लिए जन का, जिसका प्रयोग हिंदी व अन्य भाषाओं में आज भी होता है। दूसरा था विष, है ना, विष यानी छोटे नगर को विष कहा जाता था, या वैश्य शब्द जो है वो विष से ही निकला है। ऋग्वेद में विष और जनों के नाम मिलते जुलते हैं, इसलिए हमें पुरु जन या पुरु विष, भरत जन या विष, है ना, ये फिर जन से जनपद बन गए, फिर महाजनपद बन गए, जैसे कई उल्लेख जो है वो प्राप्त होते हैं। जिन लोगों ने इन प्रार्थनाओं की रचना की वे कभी-कभी खुद को आर्य कहते थे। क्या कहते थे? आर्य कहते थे। जिन्होंने ऋग्वेद में ये जो प्रार्थनाएँ लिखी थी वो अपने आप को क्या कहते थे? आर्य कहलाते थे। तथा अपने विरोधियों को दास या दस्यु कहते थे। दस्यु वे लोग होते जो यज्ञ नहीं करते थे और शायद दूसरी भाषाएँ बोलते थे। ठीक है, बाद के समय में दास, दास में कौन आ गई? स्त्रीलिंग दास क्या कहलाती थी? दासी कहलाती थी। शब्द का मतलब गुलाम हो गया। ठीक है, दास वे स्त्री और पुरुष होते थे जिन्हें युद्ध में बंदी बनाया जाता था। उन्हें अपनी मालिक की जायदाद माना जाता था। जो भी काम मालिक चाहते वो उन्हें सब करने पड़ते थे। खामोश पहरी कहानी महापाषाण की। ये शिलाखंड महापाषाण यानी महा यानी बड़ा और पाषाण यानी पत्थर यानी बड़े पत्थर पे लिखा गया है, नाम से जाना जाता है। ये पत्थर दफन करने की जगह पर लोगों द्वारा बड़े करीने से लगाया जाता था। महापाषाण कब्रें बनाने की प्रथा लगभग तीन हजार साल पहले शुरू हुई। यह प्रथा दक्कन, दक्षिणी भारत, उत्तरी पूर्वी भारत और कश्मीर में प्रचलित थी। यानी जिसकी मृत्यु होती थी उसकी कब्र होती थी, उस कब्र के ऊपर एक पत्थर लगा दिया जाता था।
और पत्थर पर उसके बारे में लिख दिया जाता था, ठीक है। इसके बाद पुरातत्वविदों को गोलाकार सजाए हुए पत्थर मिले हैं। देखो ये कब्र है, ये इतनी बड़ी कब्र है और इस कब्र के ऊपर देखो ये पत्थर लगा हुआ है और ये देखो गोलाकार पत्थर है, है ना, ये पत्थर लगा हुआ है। सामान्यतः मृतक को खास किस्म के मिट्टी के बर्तनों के साथ दफनाया जाता था, जिन्हें काले लाल मिट्टी के बर्तन ब्लैक एंड रेड वेयर के नाम से जाना जाता है। इनके साथ ही मिले हैं लोहे के औजार और हथियार, घोड़े के कंकाल, सामान और पत्थर और सोने के गहने भी मिले हैं। हड़प्पा के शहरों से लोहे लोहे के प्रयोग के भी अवशेष मिले। ये देखो घोड़े के लिए थे, ये घोड़े का सामान था। ये ये एक चाकू जैसे एक आकृति आपको दिखाई दे रही है और ये थी कुल्हाड़ी। इन कुल्हाड़ियों को कैसे प्रयोग किया जाता था? यहाँ पर हाथ डाला जाता था, ऐसे हाथ में पहनी जाती थी ये कुल्हाड़ी, हाथ में पहनी जाती थी इस तरीके से, और हाथ में पहनकर फिर जो है वो ऐसे दुश्मनों पर वार किया जाता था, ठीक है। इसके बाद देखिए, इसके बाद क्या आता है, शायरी पढ़नी है तो फिर आप चले जाओ भाई, शायरी के लिए हमारे पास टाइम नहीं है, है ना। शायरी शुयरी अपना काम नहीं है, अपने यहाँ तो देखो सीधी सीधी पढ़ाई है। हालांकि शायरी कहने वाले शायरी कहते हैं और शायरी कहने की भी कला चाहिए, हमें वो कला ही नहीं है शायरी कहने वाली, है ना। तो अपना तो सीधा सीधा राह है, उसी से चला जाएगा। शायरी शुयरी आप ही कहो और अपने आप को ही सुनाओ। लोगों की सामाजिक असमानताओं के बारे में पता करना। पुरातत्वविद यह मानते हैं कि कंकाल के साथ पाई जाने वाली चीजें मरे हुए व्यक्ति की ही नहीं, व्यक्ति की ही रही होगी। कभी-कभी एक कब्र की तुलना में दूसरी कब्र में ज्यादा चीजें मिलती थी। यानी कौन सी चीजें कब्र में दफनाई जाती थी? जैसे मान लो कि किसी को फोन ज्यादा पसंद है, है ना, तो उस मृत्यु के बाद कब्र में एक नया बढ़िया सा एप्पल का फोन रख दिया जाता था कि इन आत्मा ने शांति मिल सी, क्योंकि इन फोन बहुत पसंद हो, है ना। इस तरीके से कब्र में जो है वो सामान रखे जाते थे, है ना। इसके बाद देखिए, ब्रह्मगिरी में एक व्यक्ति की कब्र जो है वो तैतीस सोने के मनकों और शंख पाए गए। ब्रह्मगिरी से एक कब्र को जब खोदा गया तो उसमें तैतीस तो सोने के मनके यानी गोल मोती थे और एक शंख पाया गया। दूसरे कंकाल के पास सिर्फ कुछ मिट्टी के बर्तन ही पाए गए। मान लो सीधी सीधी बात यह कही गई है कि भैया जिसकी जैसी औकात होती थी, जिसकी जैसी हैसियत होती थी ना, वो वैसे ही कब्र में चीजें रखता था। अब मान लो कोई लखपति व्यक्ति है, करोड़पति है, तो वो तो सोने की ईंट भी रख सकता है, सोने के बहुत सारे जेवर बना के रख सकता है। आपने जैसा कोई मान लो नॉर्मल आदमी है, सामान्य आदमी है, तो बांगी कब्र में के मिल लगो।
सामान्य चीज मिलेगी। भाई जिसके पास जैसी स्थिति है वो वैसा ही तो करेगा, है ना। मैं उदाहरण देके बता रहा हूं, उस टाइम तो क्या एप्पल का फोन था। यह दफनाए गए लोहे लोगों की सामाजिक स्थिति में भिन्नता को दर्शाता है। कुछ लोग अमीर और कुछ लोग गरीब और कुछ लोग सरदार, तो कुछ दूसरे अनुयायी लोग होते थे। कुछ कब्रगाहें खास परिवारों की होती थी। कभी-कभी महापाषाण में एक से अधिक कंकाल भी मिले हैं, यानी एक कब्र में एक से ज्यादा कंकाल प्राप्त हुए हैं। ये दर्शाते हैं कि शायद एक ही परिवार के लोगों को एक ही स्थान पर अलग-अलग समय पर दफनाया गया। बाद में मरने वाले लोगों को पोर्ट होल के रास्ते कब्र में लाकर दफनाया जाता था। यानी ऐसे किया जाता था कि ये जमीन है, इस जमीन के नीचे इतना बड़ा क्या बना दिया जाता था, कमरा बना दिया जाता था, और यहां पर एक क्या रख दिया जाता था, इसका गेट, और यहां पर कब्र बना दी जाती थी। यहां से खोदा, इस गेट से गए। जैसे मान लो ये एक परिवार है, इस परिवार में पहले एक दादाजी की मृत्यु हुई, यहां पर इनको दफना दिया, इसको गेट को बंद कर दिया, सब लोग बाहर आ गए, ऊपर से मिट्टी डाल दी, है ना। यहां पर भी मिट्टी है, ये नीचे क्या है, सुरंग जैसा बना हुआ है। अब इसी की घर, इसी परिवार में दादी जी की मृत्यु हुई, इसको फिर से खोदा, इस रास्ते से गए, दादी जी को यहां दफना दिया। फिर आगे जितने लोगों की मृत्यु हो गई, यानी एक ही परिवार के लोगों को एक साथ दफनाने के अवशेष प्राप्त हुए हैं, इस तरीके के, ठीक है। इसके बाद देखिए इमाम गांव, इनाम गांव की एक कहानी है। इनाम गांव में भीमा की सहायक नदी घोड़ के किनारे एक जगह है। इस जगह पर 3600 से लेकर और 2700 साल पहले लोग रहते थे। यहाँ वयस्क लोगों को प्राय गड्ढे में सीधे लिटाकर दफनाया जाता था। उनके सिर उत्तर दिशा की ओर होते थे। कई बार उन्हें घर के अंदर ही दफना दिया जाता था। ऐसे बर्तन जिनमें शायद खाना और पानी हो, दफनाए गए शव के पास रखे जाते थे। आज भी मुझे मुस्लिम धर्म का तो पता नहीं है, हिंदू धर्म में क्या होता है, हिंदू धर्म में आज भी जो है वो मृतक व्यक्ति को जलान, जिसको अंतिम संस्कार के बाद क्या किया जाता है, जिस व्यक्ति, जो मृतक व्यक्ति जिस बेड पे सोता था या जिस खाट पे सोता था, जो गद्दे पे सोता था, वो सब चीजें दान दे दी जाती है, घर से बाहर निकाल दी जाती है और वो किसी को दान दे दी जाती है। और इसी तरीके से पुराने इस टाइम में क्या किया जाता था, पुराने समय में क्या किया जाता था कि जो व्यक्ति मृत्यु होती थी उसके जो भी वस्त्र होते थे, कपड़े होते थे, जो भी उसके बर्तन होते थे, उनको उसके साथ ही दफना दिया जाता था, ठीक है।
इसके बाद एक आदमी को पांच, एक आदमी को पांच कमरों वाले मकान के आंगन में चार पैरों वाली मिट्टी की एक बड़े से संदूक में दफनाया गया था। बस्ती के बीच में बसा यह घर गांव के सबसे बड़े घरों में से एक था और इस घर में एक अनाज का गोदाम भी था। शव के पैर मुड़े हुए दिखे हैं। कंकालों का अध्ययन भी किया गया। कभी-कभी लोग कंकाल के साथ मिले सामान के आधार पर अंदाजा लगाया जाता था। उदाहरण के लिए कंकाल के साथ गहने मिलते हैं तो ये महिला का कंकाल है, लेकिन ऐसी समझ में, समझ के साथ समस्या भी है। अक्सर पुरुष भी आभूषण पहनते थे। कंकाल का लिंग पहचानने का बेहतर तरीका उनकी हड्डियों की जांच की जाती थी। क्योंकि महिलाएं बच्चों को जन्म देती थी, इसलिए उनका कटी प्रदेश यानी कटी यानी कमर का जो भाग है वो या कूल्हा पुरुषों से कहीं ज्यादा बड़ा होता था। आज के लगभग 2000 साल पहले चरक नाम के प्रसिद्ध जो है वैद्य हुए हैं और उन्होंने चिकित्सा शास्त्र पर जो है चरक संहिता नामक जो है वो पुस्तक लिखी थी। याद रखना, ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं। वे कहते हैं कि मनुष्य के शरीर में 360 हड्डियां हैं। हालांकि वर्तमान में ये हड्डियों की संख्या कितनी हो गई, 206 हो गई है, लेकिन वो शायद बच्चों की हड्डियों का अध्ययन किए होंगे, है ना, क्योंकि बच्चों में हड्डियां ज्यादा होती है। यह आधुनिक शरीर रचना विज्ञान की 206 हड्डियों से काफी ज्यादा है। संभवतः चरक ने अपनी गिनती में दांत, हड्डियां व जोड़े और कार्टिलेज को भी जोड़कर ये संख्या बताई होगी। और काम धंधे ये क्या करते थे, ये जो है वो क्या काम करते थे इस गांव के लोग? बकरी, भेड़, कुत्ता, घोड़ा, गधा, सुअर, सांभर, चितकबरा, हिरण, कृष्ण मृग आदि जो को है क्या इनको क्या करते थे, मछली की हड्डियां भी यहाँ पर जो है पाई गई है। इसके अलावा बेर, आंवला, जामुन, खजूर और कई तरह के जो है वो आ, सर भारिया एकत्रित ये करते थे और इन्हीं से इनका जीवन चलता था। इसके अलावा ये जो है वो गेहूं, जौ, चावल, दाल, बाजरा, मटर और तिल आदि के बीज भी यहाँ से प्राप्त हुए हैं। इसके बाद देखिएगा चीन की एक सभ्यता की चर्चा की गई। इसकी सभ्यता की चर्चा हम नहीं करेंगे क्योंकि अपने ये सिलेबस का पार्ट नहीं है। दो चैप्टर अपने तीसरा और चौथा पूरा हो चुका है। अब आपके मन में एक क्वेश्चन ये भी आ रहा होगा, गुरुजी बेटा तो ला रहे हैं क्वेश्चन को तो मेरे को पढ़ रहे हो, बिल्कुल मेरे पढ़ सी थाने। जी ये सात चैप्टर पूरा हो जाएगा ना, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा और सातवां, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, कक्षा कक्षा छह के कितने चैप्टर पढ़ने हैं? तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा और सातवां। पांच चैप्टर पूरे होंगे, पांचों चैप्टर के वन लाइनर क्वेश्चन करवा दूंगा तो आपको क्वेश्चन सारे मिल जाएंगे। और आपा ने एक क्वेश्चन पूछे जाना है और सबसे ज्यादा संभावना की है एनसीईआरटी से क्वेश्चन बनने की है। के कारण है गुरुजी, के आधार है, ये तरीके वहां पर कैसे कहेंगे भाई एनसीईआरटी से ही क्वेश्चन बनेगा। देखो पेपर कौन बनाएंगे, कौन बनाएंगे पेपर? लेक्चरर बनाएंगे, विषय विशेषज्ञ बनाएंगे, फर्स्ट ग्रेड के टीचर, प्रिंसिपल या कॉलेज लेक्चरर, इन्हीं को तो पेपर बनाना होगा। अच्छा, अगर मान लीजिए आप एक लेक्चरर हैं, मान लीजिए आप भूगोल के लेक्चरर हैं, ठीक है, और आपको जो है वो अधीनस्थ बोर्ड ने कहा कि पवन कुमार जी आप भूगोल के अच्छे व्याता हैं, rajasthan यूनिवर्सिटी के अंदर आप प्रोफेसर हैं, हमारा एक REET का पेपर है, आप उसके लिए जो है ना भूगोल के जो है वो हमें बीस क्वेश्चन बना के दीजिए। तो आप लेक्चरर हैं, आप कहेंगे जी ठीक है बना देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। बेस क्या होगा? तो कहेंगे आप एनसीईआरटी से बना दीजिए, क्योंकि हमारा जो लेवल है ना वो टेंथ ट्वेल्थ तक का ही लेवल है, तो एनसीईआरटी से बना दीजिए। अब उनको क्या भेजा जाएगा? उनको एनसीईआरटी की छह से लेकर बारह तक की पुस्तकें भेज दी जाएगी, उनको सिलेबस भेज दिया जाएगा कि ये भूगोल का सिलेबस है और ये पुस्तकें हैं। तो अब कोई भी लेक्चरर या कोई भी फर्स्ट ग्रेड टीचर जब पेपर बनाएगा ना, तो वो ये ध्यान रखेगा कि यार वो गाइड खरीद के लाएगा क्या, कोई गाइड क्यों पढ़ेगा वो वो सीधे सीधे एनसीईआरटी के चैप्टर उठाएगा। और वो चैप्टर कैसे उठाते हैं? वो पैराग्राफ उठाते हैं। बीस क्वेश्चन बनाने हैं ना, तो बीस पैराग्राफ उठा लिए अलग अलग बुक से, छठी से लेकर बारहवीं तक। अब उन पैराग्राफ से फिर वो क्वेश्चन बनाते हैं और इस तरीके से क्वेश्चन बनेंगे। तो ये मान के चलिए कि ज्यादा से ज्यादा, देखो ऐसा नहीं कह रहा हूं कि हंड्रेड परसेंट आपके क्वेश्चन सही हो जाएंगे, लेकिन एक बहुत बेहतरीन स्कोर आपका बन सकता है। इसलिए आप, मैं ये नहीं कह रहा कि आप बाकी पुस्तकें पढ़ो ना, जो पढ़ना है वो पढ़ते रहो, लेकिन एक बात अपने दिमाग में बिठा लो कि अगर एनसीईआरटी से क्वेश्चन आ जाता है, SST की बात कर रहा हूं, अगर एनसीईआरटी से क्वेश्चन आया तो आपका गलत नहीं होगा। जे थे पेपर दे के आया और एनसीईआरटी से क्वेश्चन आयोडो पायो और थारो गलत हो गयो तो फिर खैर को नहीं थारी, नहीं आओ तो थारो कोई दोष को नहीं, लेकिन अगर आ गया तो फिर आपका गलत नहीं होना चाहिए। ये बात अपने दिमाग में अच्छी तरह गांठ बांध लो, चाहे डेली के दो घंटे ही पढ़ो, लेकिन एनसीईआरटी को छह से लेकर जितने भी बारह तक के अपने टॉपिक है मैंने आपको सारे बता दिए हैं। और इस संडे में आपको जो बाकी बच्चे हैं हिंदी वाले, मैथ साइंस वाले, उनको भी एनसीईआरटी के टॉपिक बताऊंगा। तो अपने दिमाग में ये सीधी सीधी बात बिठा दो कि मैं चाहे कुछ भी पढ़ूं, मैं कोचिंग जाऊं, मैं गाइड पढ़ूं, कुछ भी पढ़ूं, मैं पढ़ूंगा, कोई बात नहीं है, पढ़ लूंगा, लेकिन मैं ये तय करता हूं कि मैं एनसीईआरटी को इतना अच्छे से तैयार करूंगा, रोज इतना टाइम एनसीईआरटी को दूंगा और एनसीईआरटी से कोई भी क्वेश्चन आ गया वो मेरा गलत नहीं होगा। ये अपने दिमाग में बिठा दो आप। तो अभी के लिए बस इतना ही, मिलते हैं सुबह दस बजे, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, thank you. PDF सारी की सारी टेलीग्राम पे डाल दी जाएगी। जय हिंद, जय।